पहले चरण में लोगसबा की पांस सीटों पर बतान होना है इनमें नागपूर चंदरपूर भंडारा गोंदिया रामटेग और गर्चिरोली चिमुर सीटे शामिल है इसे चुन्कला में आज बसपा के नागपूर लोगसबा प्रत्याशी योगेश लांचिवार ने अपनी से पहले सभी पार्टी के प्रतिश्टीत नागरिक, सामाजिक कारिकर्ता, रिपब्लिकन पार्टी के स्तांगियन मिता, समता से निक्तल, मुसलिम समाज के मौलाना और अन्य समाज के बड़े बुजर्ग लोगों से मिले, गनिवस्तियों में पैदल मार्च निकाली, मोटर स प्रतिश्टीत नागरिक, सामाजिक कारिकर्ता, रिपब्लिकन पार्टी के स्तांगियन मिता, समता से निक्तल, मुसलिम समाज के मौलाना और अन्य सभी समाज के ऐसे जो बड़े बुजरुग है, उन लोगों को सबसे पहले हम दो तीन दिन उनी लोगों से मिले, और उन लो छे विदान सबों हमने पैदल मार्च निकाला, पैदल मार्च में जो घनी बस्तिया है, उन घनी बस्तियों में मेरे सारे कारे करता, साउन के साथ में, ढोल ताशे के साथ में, जहिंडे और हमारे सारे गले के चो यह है, नीले जहिंडे, वो सब लेकर हम गली बस्ती में सब को हाथ जोड़ते हुए सभी के दरवाजे पर गए पहली बार जनता ने बोला कि खासदार के इलक्षन में जो खड़ा है बहुजन समाज पार्टी का प्रतैशी ये घर तक आया है बाकी तो स्रीप रोड से हाथ दिखा कर चले जा रहे उनका भी हमें बहुत अच्छा रिस्प और निवेदन कर रहें साथी साथ छोड़ी चोड़ी जो नुपकर मिटिंगे होती ही यह महिला मंडलों की विहार कमेटीओ की मोहलानाों की और बाकी सभी समाज के जो प्रतिस्टीतनागरिक है वह अपने अपने इलाके में छोटी-चोटी मिटिंगे लेकर यहां शेर की हम समाज के सारे लोग उनलों को समझाने का प्रयास कर रहें प्रतिसाथ बहुत ही अच्छा मिल रहा है और मैं आप लोगों को बता दू कि इस बार इस बार एक करिश्मा होने वाला है जो आस तक का नहीं हुआ नाकपुर की सरजमी पर जो यहां पर भूजन समाज के लोग रहते बुद्धिस्ट लोग रहते, सडूल कास्ट के रहते, आदिवासी रहते, OBC रहते, मुस्लिम समाज और अन्यधार्मी कलपसलक्याक समाज के जो लोग रहते वे सारे लोगों ने बोल दिया है कि दोनों को हमने देख लिए, बीजेपी को देख लिए, कॉंगरेस को देख ल योगेश लांजवार जैसा है कद्दावर कारे करता खड़ा है, जो जमीन से जुड़ा हुआ है, और ये हमारे सुक सुविदा और हमारे सारे अधिकारों के रक्षा करेगा, सविधान के रक्षा करेगा, इसी को हमको संसद में भेजना है, ऐसी सारी जनता हमको अभी फिड करेंगी कैमरा परसन राजकुमार महड के साथ शितिजा देशमुखी रिपोर्ट